अंतरगर दलादली चौक के पास जवसाई सहर राजनेता शुबास मुंडा की उनके कार्याले में उसकर उचग्यात अप्राद कर्णियों द्वारा खूली मार्ग कर अफ्या की जाने की घटना प्रतिवेदित हुई थी जिसको लेकर नगडी थाना में थाना कांट संख्या 133 पटातेईस दर्स किया गया गया और उसकांड के उस बेदन ही तुब सिटी इस्टी के नित्रित्व में एक विशेशन संदान दर्द साइटी का भी गढ़न किया गया और जो भी तक्नीकी आसुचना और माहभी आसुचना लब्द थी उसके उपर लगतार कारवाई की तु जमीन के कारवारी थी जमीन के कारवार से संबद रते उनका नगणी खाना अंतरगती दर्द दली मौजा में 119 डेसिमल के उखंड के स्वावित पर लेकर वही के एक और जमीन कारवारी छोटू खलको छोटू गुराओं के साथ विवाद पिछले कुछ समय से चला आता इस एक 119 डेसिमल के अलावा एक और जमीन थी जो लगवग 90 डेसिमल का एक प्लॉट था उसको लेकर के भी छोटू खलकों के द्वारा के अग्रिमेंट किया गया था जिसको लेकर मुर्तक के साथ विवाद चला यह दो जमीन इस पर श्टॉर्ट पर अभी तक यह वोकंट साम एक 119 डेसिमल जमीन पर कपजा करने के उद्धे से छोटू खलकों में सुभास मंडा का सभ्योगी तो उसके साथ ही कारबार में संलिप्त रहा है, संलग न रहा है, विनोत कुमार उफ कनहिया उसके साथ में एक डील थी कि 119 डेसिमल जमीन अगर हमारे कपजे में आ जाती ह सुभास मंडा को हत्या करने के पश्चात या उसको रास्ते से खटाने के बाद तो उस जमीन में हम लोग दोनों ही आदा आदा हिस्सा उसमें कर ली तो एक तरीके से इन दोनों ने ही सबसे पहले प्लैन किया जिसमें की इसका ड्राइवर साव पार्टनर अविजीत पाडी जो चोटु कल्को का ड्राइवर साव पार्टनर है वो ही इसमें शामित था इसको इस पूरे रटना करण की जानकारी थी और वो भी इसमें एक तरीके से संदिक था इसके पश्चात छोटु कल्को और विनूद ने उसके करीबी उठ्याद अपराद कर्मी से संपर्क किया जिससे यह डील हुई कि पंदरा लाइवर से दिये जाएंगे और दस दिसमें जमीन का फ्लॉट था उसमें से दस दिसमें जमीन भी उसको इसको दी जाएगे इसके आदार पर उठ्यात अपराद कर्मी के द्वारा सुटर्स के भी अरेंजमेंट किये गए और विनुद कु जमी virtuous के द्वारा सुट प्लॉट करने विनुद कुराद कॉली जिसका फ्ल्क सखेश करेंगे पहले से ही प्रफ़ यह प्लानिंग तक्रीमन 20 दिनों के पहले की है और एक हफ्ता पहले भी इसकी रिखी की गए घटना की एक दिन पूरू भी इस पार की रिखी की गए इस पिकास से बासमिटा का मुव्मेंट रहता है कि वो आते जाते हैं कि विनों उनका करीबी भी था इसकी उसे मुव्मेंट की पूरी जानकारी भी थी और यह बात भी दिखल करके आई है कि जब घटना ये खटित हुई है 26 दारीक की संध्या की उसके पहले भी विनों का उस जगव पर मुव्मेंट हुआ था वहाँ पर होनी के बाद उस घटना स्थे निकल गया था और उसी के द्वारा छोटू को इस संदर में सुचना भी दीग लग दो है उसके पश्चा जोपरों के द्वारा इस घटना को अंजाम दिया गया और घटना को अंजाम देने के पश्चा छोटू कलकू विनोद कुमार अपने पाई ये सारे लोग उसके बाद जो भी एक युवान ओडर की सिटुएशन वहां पर उपन होगी बहुत भड़का हुआ ज प्रवारी के दौरान छोटू ठलको और इसमें जो अन्यस की जो जो सायोधी है इन तीनों को उपलब्ध हत्यारों के साथ जो है नया सराय नगडी रोड से घरस्तार किया गया है जिसमें की जो हमलों के पास वरामद भी है वो एक जो हत्या में प्रियुक 7.65 mm का एक स्पोर्टिंग डाइसल भी वहां से बरामद भी है इसके अराबा चार मॉबाइल फोन भी बरामद हुए है और जिस गाड़ी से यह लोग भागने के फिराक में थे वो गाड़ी भी एक प्रड़िटा फर्चुनक गाड़ी है वो गाड़ी भी इंके पास से बरामद भी है स्पकार सी सुलेग कांड का खिलासा किया गया है कुछ लोग की गिरफतारी अभी शेष है जैसा मैंने बताया है उनके लिए पुलिस का गातार बिविन स्थानों पर चापरवानी की यह दर नहीं है और उम्मीद है कि बहुत जल्द उनकी भी गिरफतारी पुरेशिती है इसे हैं बायोम जो है मेरिकल प्रिपरेशन का एक मात्रस अंस्थान जहां है कम्प्लीट डिजिटल क्लास्रूम्स, विडियो लेक्चुर्स, स्टूडेंट ट्राकिंग सिस्टम, लाइब्रेरी फेसिलिटी औन हंड़र्ड परसंट रिजल्ट ओर्येंटेड रांकर्स जयर बातों सिस्टम्स, विडियो गत्राइब्रेंटेशन की ख़्यो गज़ परसंट औन है।